इस समय मौजूद हैं हम बेनीपुर नगर परिषद क्षेत्र में और नगर परिषद का ये है वार्ड संख्या 10, जहां से प्रत्याशी हमारे बीच मौजूद है। चुनाव लड़ रही हैं सुभद्रा देवी। सुभद्रा देवी क्या कुछ मुद्दा के साथ चुनावी मैदान में उतरी हैं, आइए जान लेते हैं। क्या मुद्दा है आपका, चुनावी मैदान में उतरी हैं?
गांव के विकास के लिए लड़ रहे हैं। यहाँ पर में नाला का, शौचालय का बहुत दिक्कत है।
कुल कितने प्रत्याशी हैं आपके वार्ड में?
सात है।
सात प्रत्याशी में आपको ही लोग वोट क्यों देंगे, ये बताइए।
यहाँ पर शिक्षा का कमी है, नाला का कमी है, शौचालय का कमी है, बेरोजगारी है, कुटीर उद्योग नहीं है कोई, तो उस सब के चलते हम सोचते हैं जो हम आदर्श गांव बनावे।
चुनाव अगर आप जीत जाएंगे तो वो क्या काम करेंगे? सबसे पहले वो कौन सा काम करेंगे जो आपके माइंड में चल रहा है?
शौचालय, नाला आ कुटीर उद्योग, जो लेडीज सब बैठी हुई रहती है उससे अच्छा है घर में कोई उद्योग करेगी। जैसे कि मुख्यमंत्री का अभी चल रहा है निश-, सात निश्चय योजना, तो उसके तहत हम सोचते हैं कि यहाँ पर में, वैसे पहले मेरे यहाँ सिलाई सेंटर चलता था, लेकिन हम कुछ कारणवश हम बंद कर दिए।
तो चाहते हैं कि आप जनप्रतिनिधि बन करके इस सब काम को आप पूरा करें।
जी।
ये थी हमारे बीच सुभद्रा देवी, जिन्होंने कहा है खास करके महिलाओं पे, क्योंकि चूंकि ये महिला हैं तो महिलाओं के प्रति सबसे पहली प्राथमिकता सोच बनती है कि महिला कैसे रोजगार में आए, मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री के जो प्रोजेक्ट है उससे कैसे जुड़ जाए, इसको लेकर के ये प्रयासरत हैं। हालांकि इन्होंने कहा है कि कुटीर उद्योग लगाने के लिए जहां तक हो सकेगा संभव प्रयास वो पूरा करूंगी। अगर जनता ने मौका दिया तो इस क्षेत्र में जो सबसे ज़्यादा जो गंदगी है, स्वच्छ भारत मिशन लोग कहा जाता है लेकिन धरातल पर उतर नहीं पा रहा है, इसको उतारने का पूरा पूरा प्रयास करेंगी। अब देखते हैं यहाँ वार्ड 10 की जनता सुभद्रा देवी की बात पे कितना विश्वास और भरोसा करती है। हेलो, बिहार के अलग अलग हिस्से में नगर परिषद, नगर पंचायत और नगर निगम का चुनाव हो रहा है। इसी कड़ी में आज हमारी टीम बेनीपुर आ पहुंची है और बेनीपुर का ये वार्ड 10, जहां से कुल सात प्रत्याशी चुनावी मैदान में है। अब जनता तय करेगी कि सात प्रत्याशी में किनके साथ जाना चाहती है। लेकिन इसी कड़ी में हम आज 10 में हैं और हमारे बीच जो प्रत्याशी हैं सुभद्रा देवी, उनके प्रतिनिधि हमारे बीच मौजूद हैं। आइए हम जान लेते हैं कि चुनावी मैदान में अपने प्रत्याशी को क्यों उतारे हैं, क्या कारण था, क्या लग रहा है आप क्यों उतारे हैं अपने प्रत्याशी को?
एक्चुअली बात यह है कि जिस जगह पे, जिस गांव में हम रहते हैं, यहाँ पे दो सोच है, एक महिला का सोच है, एक पुरुष का सोच है। महिला को एक्चुअली इस गांव के अंदर में दबा के रखा गया है, एक शोषित जगह है, और जो पुरुष वर्ग हैं उनका एक तानाशाही चलता है। तो हमारे ख्याल से अपना हमारा सोच है कि महिला को आगे कर करके इस चीज़ को बेहतर बनाया जा सकता है, क्योंकि महंगा महिला की एक अच्छा इकाई इस गांव में रहता है, और जो लोग जो जेंट्स हैं वो एक्चुअली बाहर कमाते हैं, तो घर का पूरा सत्ता जो है वो महिला संभालती है। तो महिला जब एक महिला से कांटेक्ट करती है तो वो बेहतर कर सकती है।
तो आप मानते हैं कि महिलाओं के साथ मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री लगातार महिलाओं को आरक्षण दे रहे हैं, है ना?
जी हाँ।
आरक्षण मिलने के बाद भी महिला का कहीं ना कहीं शोषण हो रहा है, तो आपको लग रहा है कि इस शोषण से आप छुटकारा दिला पाएंगे?
जी हाँ। कुछ चीज़ें कर्म पे होती है, हम लोग प्रयास कर रहे हैं इस चीज़ को एक बेहतर चीज़ को लाने के लिए इस गांव के अंदर में महिला को वो जगह दे सके जहां पे वो एक अपना स्थापित होकर एक वेल इंडिपेंडेंट जो कहा गया है उसको वो खड़ा कर सके। हम लोग की अपनी एक सोच है, जैसे कि कुछ दिन पहले हम लोगों ने यहाँ पे एक योजना लिया था गवर्नमेंट का, ये आपका खादी उद्योग का योजना था, तो किसी कारणवश उसको रोक दिया गया है फ़िलहाल अभी, क्योंकि उसको ऑथराइज करने के लिए उसका पटना काम है और जो एक्चुअली डिटेल्स उसका चाहिए हम लोग कहीं मिसिंग कर रहे हैं उसका, तो इसका आंसर रोक दिया गया है। एक्चुअली महिला को, जो महिला यहाँ हमारे यहाँ है, हमारे यहाँ काम जो करती हैं, तो जो भी महिला काम करती है तो उसके लिए उनको कुछ सोर्स ऑफ इनकम चाहिए, तो सोर्स ऑफ इनकम के लिए वो आपको देना पड़ेगा, और देने के लिए आपको दो तीन चीज़ें हैं, एक आपको फाइनेंशियल चाहिए, एक आपको वेल सेटल माइंड चाहिए, और एक आपको कहीं ना कहीं पावर चाहिए। तो इसका आंसर मैं सोचा कि चलो अपनी मम्मी को मैं लड़ाता हूँ, एक वेल डेवलप्ड हम लोग एक सोसाइटी है, एक समाज है जो शिक्षित समाज कहलाता है।
शिक्षित समाज बनाने के उद्देश्य से आप चुनावी मैदान में अपनी मम्मी को उतारे हैं, आप क्षेत्र में जा रहे हैं, क्षेत्र में जब जाते हैं तो समस्या क्या नजर आ रही है आपको?
जी हाँ। एक्चुअली अगर आप पूरे रंग से देखोगे आप तो इस गांव में ऐसा कोई चीज़ है नहीं हुआ है जो कि कम्प्लीटली आप कह सकते हो कि परफेक्ट है। परफेक्ट I mean अगर आप रोड देख लो तो रोड तो बनाया गया है, लेकिन रोड पे जो एक लेवल बनता है वो रोड नहीं है। नाला बना है तो नाला रोड से ऊपर है, जो पानी रोड पे आ रहा है। सबसे बड़ी बात है गंदगी। इस गांव में गंदगी को लेकर के कुछ भी डिस्कशन नहीं होता है। प्रधानमंत्री ने अपना नारा दिया, गवर्नमेंट तक पैसा आया, गवर्नमेंट से हम तक आया, लेकिन क्या वो पब्लिक के बीच में आता है? वो नहीं आता है। जो एक्चुअली एक पार्षद का नेतृत्व है कि वो माँ भी है, वो बाप भी है। अगर गांव में कुछ गलत होता है तो वो बाप भी है, और अगर वो गांव में कुछ सही अच्छा करना चाहता है तो वहाँ माँ भी है। जब एक पार्षद एक रोड से गंदगी के बीच से निकलता है तो उसे नज़र नहीं आता कि आजू बाजू क्या हो रहा है। तो हमारा एक सोच है कि इस चीज़ को एक बेहतर बनाया जाए, एक समाज का एक बेहतर ढंग से निवारण करके उसको खड़ा किया जाए, जहाँ पे हम आप या किसी की बच्चे हो, किसी की वाइफ हो, किसी की बहन हो, किसी की माँ हो, इज्जत सबकी एक है। कोई भी अगर रोड पे जाता है तो शायद वो गलत है और इसका नेतृत्व जो पार्षद कर रहा है इसके बारे में घर घर जाके बताए कि एक्चुअली इसका दुष्परिवार क्या होने वाला है, क्या उसका परिणाम होगा आगे जा करके, ये घर घर बताना चाहिए।
आपने कहा है कि जितनी भी योजना प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री का चल रहा है उसको आप शत प्रतिशत धरातल पर उतारने का प्रयास करेंगे, फिर आपका क्या होगा, आप कैसे चल पाएंगे?
जी हाँ।
शत प्रतिशत अगर धरातल पर आप उतार देंगे तो आपका क्या होगा?
देखिए, बात यह है कि हमारा क्या होगा। फर्स्ट बात यह है कि इस गांव के अंदर में मुख्यमंत्री ने आपको एक बयालीस योजना दिया है, लेकिन इन बयालीस योजना के अंतर्गत आपके बिहार क्षेत्र में खासकर बेनीपुर के अंदर में जो मैं देखता हूँ तो मात्र तीन ही योजना है, जो कि एक इंदिरा आवास है, एक रोड है, एक बिजली है। जो कि सेंट्रल के अंदर में एक अभी जो मैं कुछ दिन से पढ़ रहा था, जो स्टेट गवर्नमेंट ने कहा है कि बारह योजना थी वो कट के आज दस योजना में आ गई है। तो इस इन योजना को पूरा करने के लिए क्या होता है कि आपको एक टीम बनाना पड़ेगा पहले। जो आपको कि आप पार्षद बन गए हैं, कुर्सी पे हैं, तो एक जो मोह माया का जो कहानी है, एक इंदिरा आवास का कहानी जो है, या फिर एक रोड का कहानी जो सेंट्रल हमें दे रहा है, वो हम रहे ना रहे हमें मिलेगा। लेकिन जो एक आपको मुख्यमंत्री दे रहा है उसके लिए आपको कुछ एक थोड़ा सा फाइट है, थोड़ा सा आपको एक एजुकेशन है, थोड़ा सा एक नॉलेज है, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि इस गांव को बेहतर बनाया जाए तो हर जगह पैसा कमाने की व्यवस्था नहीं है। कोई जरूरी नहीं कि आप इंदिरा आवास में ही पैसा कमाओ, कोई जरूरी नहीं है कि आप जिसके लिए गवर्नमेंट पैसा दे रहा है उससे पैसा कमाओ। हो सकता है गवर्नमेंट आपको जो उद्योग के लिए दे रहा है सिस्टम कि आप उद्योग लगाओ, कुटीर उद्योग स्थापना करो, आप रोड के बेहतर डालो। तो हमारे यहाँ गांव में आज भी एक तेरह परसेंट का एक आबादी है जो कि शिक्षित है, लेकिन आज तक इस गांव में एक हटिया नहीं हुआ है, एक आम सभा नहीं हुआ है। इस गांव में किसी ने सोचा है कोई बंदा बहरा जा करके मार्केटिंग कर रहा है या कोई खरीद बिक्री करता है, उस पैसे को हम अपने गांव में क्यों नहीं इन्वेस्ट करें। हम एक हटिया डालो आप, तो हटिया से क्या होता है, अगर हफ्ते में दो दिन हटिया होता है, छोटा मोटा एक काउंटर खुलना चालू होता है, जिससे क्या होता है कि आपके यहाँ जो जीवन यापन हो रहा है तो उसको देखा जाए कि जब हटिया एक ब्राइट होता है तो आपके यहाँ और भी काउंटर चालू होते हैं।
कि सात प्रत्याशी आपके सामने हैं, आपको ही लोग वोट क्यों देंगे? शॉर्टली जवाब चाहिए।
इन सात में आप परफेक्टली किसी सभा किसी बंदे से पूछ लो आप कि इलेक्शन लड़ने का रीज़न क्या है। इनको विकास चाहिए, इनको बदलाव चाहिए। विकास जहाँ पे छः आदमी सात आदमी खड़े होते हैं वहाँ विकास नहीं होता है, वहाँ झगड़ा होता है, ठीक है। अगर विकास का मत है तो हमारा एक अपना सोच है कि इससे अच्छा है कि आप अपनी एक बिरादरी से एक आदमी आओ, मिल बैठ के बात करो।
मिल बैठ करके आप,
कुछ दिन पहले मैंने एक जगह बात किया था कि जो सात लड़ रहे हैं, सात प्रत्याशी को एक जगह आप रखो, पब्लिक को बैठा लो, आप पब्लिक से बात कर लो। लेकिन हाँ, लेकिन कुछ लोगों ने कहा ये संभव नहीं है।
संभव नहीं है ये सब।
लेकिन हमारा एक सोच है कि एक अच्छा गांव का निर्माण करने के लिए आपको शिक्षा चाहिए।
एक लाइन में जवाब चाहिए। चुनाव अगर आप जीत जाते हैं, जनता ने अगर आपको मौका दिया, तो क्या लग रहा है आपके माइंड में क्या चल रहा है जो सबसे पहले वो काम करना चाहते हैं जिससे आज भी समाज त्रस्त है, जूझ रही है?
अगर बात इस बात की है तो शायद इसके लिए हम पहला आपको इस गांव का जो शिक्षा नीति है उसको मैं बदलूंगा।
क्या नाम है आपका?
अमित कुमार दास।
ये थे हमारे बीच अमित कुमार दास, जो विभिन्न मुद्दों पे बेबाकी के साथ अपनी बात को रख रहे थे। हालांकि इन्होंने कहा है सरकार की कई योजना ऐसी है जिसे आज भी लोग नहीं समझ पा रहे हैं। दो तीन योजना इन्होंने गिनाया है जिसे आम लोग समझ पा रहे हैं, लेकिन कुछ कुछ ऐसी योजनाएं हैं जिसे लगभग लोग नहीं समझ रहे हैं, तो इसे समझने की ज़रूरत है। और इन्होंने एक बात जो सबसे बड़ी बात है, इन्होंने कहा है कि अगर आप विकास की बात करते हैं तो जहां सात प्रत्याशी छः प्रत्याशी होगा तो वहां विकास कम झगड़ा ज़्यादा होगा। ये बात भी हकीकत है कि अगर आप आम लोगों में इस बात को रखेंगे कि भाई सात लोग हम लोग चुनाव लड़ना चाह रहे हैं, समाज में बैठ करके किसी एक को चुन लिया जाए, तो ये संभव हो ही नहीं सकता है। अब देखते हैं कि अमित कुमार दास की बात में कितनी सच्चाई है, वार्ड दस की जनता इनके बात पे या फिर सुभद्रा देवी के बात पे कितना भरोसा और विश्वास करती है। तो और समय नजदीक आने दीजिए, फिर पता चल जाएगा बेनीपुर वार्ड दस की जनता क्या सोच रही है।